आने को केंद्र से मिली हरी झंडी। ये बड़ी खबर इस वक्त की। लंबे समय से इसके लिए केंद्र से हरी झंडी मिलने का इंतजार था और अब खबर ये पॉजिटिव है कि केंद्र से हरी झंडी मिल गई है। केंद्रीय पर्यावरण विभाग ने बेमेतरा लुंड्रा में प्लांट लगाने के लिए क्लियरेंस दे दिया है। दो लाख पैंसठ हजार लीटर एथेनॉल का रोजाना होगा उत्पादन। तीन सौ तिहत्तर करोड़ का किया जाएगा निवेश। प्लांट से आठ मेगावाट बिजली का भी हो सकेगा अब उत्पादन। ये बड़ी खबर इस वक्त रायपुर से आ रही है और जिसका इंतजार छत्तीसगढ़ सरकार कर रही थी उसकी अनुमति केंद्र ने दे दी है। आपको बता दें कि तीन सौ तिहत्तर करोड़ का किया जाएगा निवेश। प्लांट से आठ मेगावाट बिजली का भी हो सकेगा उत्पादन। और इस पर अधिक जानकारी के लिए बात करेंगे हमारे संवाददाता स्वप्निल गौरखेड़े हमारे साथ जुड़ गए हैं। स्वप्निल, आपसे जानना चाहेंगे, लंबे समय से इंतजार था और आखिरकार केंद्र सरकार ने धान मक्के से एथेनॉल बनाने की अनुमति दे दी है।
जी बिल्कुल, काफी लंबे समय से राज्य सरकार राज्य सरकार इस, इस इंतजार में थी कि केंद्र सरकार छत्तीसगढ़ को एथेनॉल से एथेनॉल बनाने की अनुमति दे और इसको लेकर कई पत्र भी लिखे गए थे राज्य सरकार की तरफ से और आखिरकार धान और मक्के से एथेनॉल बनाने की हरी झंडी जो है वो केंद्र सरकार ने दी, दे दी है। केंद्र सरकार के पर्यावरण विभाग ने इसको क्लियरेंस दे दिया है। तो अब जो है छत्तीसगढ़ में दो जगह प्लांट लगाया जाएगा, एक प्लांट बेमेतरा में लगाया जाएगा और दूसरा लुंड्रा में लगाया जाएगा। तो अब छत्तीसगढ़ में जो काफी लंबे समय से राज्य सरकार इसकी मांग कर रही थी और जब इसका प्रोडक्शन अगर छत्तीसगढ़ में किया जाएगा तो कुल दो लाख लीटर से ज्यादा जो है वो एथेनॉल यहाँ पर बनाया जा सकता है। साथ ही आठ मेगावाट जो है बिजली भी जो है एथेनॉल के प्लांट लगने से बन सकेगी। तो काफी लंबी समय से इसकी प्रतीक्षा की जा रही थी और अब जाकर इसका क्लियरेंस मिला है। तो छत्तीसगढ़ सरकार अब इस पर जो है काम शुरू कर देगी और तीन सौ तिहत्तर करोड़ रुपए इसमें निवेश इसमें किया जाएगा और इसको लेकर एम ओ यू भी हो चुके हैं।
ठीक
तो अब जो छत्तीसगढ़ में जिस इंतजार किया जा रहा था वो इंतजार अब पूरा हो चुका है। जी
स्वप्निल, सीधे तौर पर कि, किसानों को इसमें लाभ मिलेगा, किन किन लोगों को इससे रोजगार सृजन होने के अवसर मिलेंगे, ये भी एक रोजगार सृजन का तरीका हो सकता है और जाहिर तौर पर किसानों के लिए तो बड़ी राहत होगी ही इसमें।
जी बिल्कुल, छत्तीसगढ़ में सरप्लस धान होता है और जो सरप्लस धान होता है उससे एथेनॉल बनाने की जो है इच्छा जो है राज्य सरकार ने रखी। तो निश्चित रूप से इससे किसानों को काफी लाभ होगा और जो धान जो छत्तीसगढ़ का जो एक्सेस धान जो बच जाता था उस धान का उपयोग भी हो सकेगा। तो धान की कीमत जो है किसानों को मिलेगी, तो निश्चित रूप से इससे किसानों की आर्थिक स्थिति और ज्यादा मजबूत हो सकेगी। जी।
जी बहुत बहुत शुक्रिया स्वप्निल इस तमाम जानकारी के लिए आपका।